जैसे जैसे श्रेष्ठ पुरुष यत्तच्चरिति श्रेष्ठ तत्त देवतरोचन, जैसे श्रेष्ठ पुरुष आचरण करेंगे साधारण मनुष्य उन्हीं का अनुसरण करेंगे। इसलिए हे arjun तुम युद्ध करो, तुमको देख के ही लोग सीखेंगे, हैं। फिर और बाद में सबसे अंत में क्या बोलते हैं कि कर्म योग, बुद्धि के द्वारा अपना कर्म करो, ठीक है। अब यहाँ पे इस अध्याय की शुरुआत करते हैं। ये यहाँ पे क्या कह रहे हैं, ज्ञान योग। अब जैसे कल भी हमने बताया था, कल भी आप सभी लोगों ने, काफी लोगों ने सही उत्तर दिया था। योग क्या क्या अर्थ है, जुड़ना, ठीक है। जुड़ने का मतलब पहले तो हमने तीसरे में दी, क्या सीखा, कर्म योग ना। अब क्या है, ज्ञान योग। ये ज्ञान योग कर्म योग के बाद क्यों आया, क्यों? क्योंकि जब हम भगवान के लिए कर्म करने लग जाते हैं तो हमें भगवान की निष्ठा शुरू हो जाती है, और निष्ठा जब शुरू हो जाती है तो हमें भगवान को और जानने की इच्छा होती है। तो वो इच्छा जो प्रबल होता है वो कैसे हम लेंगे, ज्ञान के द्वारा। तो ज्ञान कर्म हमने किया भगवान के लिए, उसके ऊपर फिर हमने उस ज्ञान अर्जित किया, तो हमारी दृढ़ता, हमारी श्रद्धा और बढ़ेगी। इसीलिए कर्म के बाद ज्ञान योग आता है, ठीक है। आज आ, बहुत ही बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये पांच दस स्लाइड जो है ना, आप बहुत गौर से सीखिएगा, और किसी के पास अगर कॉपी पेंसिल होगा, क्योंकि कुछ गणित भी आने वाले हैं, कॉपी पेंसिल होगा तो नोटबुक रखिए, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग चीजें लाने वाले हैं कि भगवत गीता के इतिहास हम जानेंगे, भगवान क्यों आते हैं, क्या पर्पस है उन्हें आने का, किस तरह से आते हैं, सब जानेंगे आज, ठीक है। तो आज इतिहास, भगवत गीता के इतिहास हम जानेंगे। हम तो यही जानते हैं कि भगवत गीता तो पांच हजार पहले, पांच हजार साल पहले arjun को भगवान ने कुरुक्षेत्र के युद्ध में दिया था। हमारी ज्ञान यही है। अब भगवान बताएंगे इसके। देखिए, सब सबसे पहला ही श्लोक जो है ये भगवत गीता का इतिहास को वर्णन करता है। श्री भगवान उवाच इमं विवस्वते योगं प्रोक्तवान अहम अव्ययं विवस्वान विवस्वान्वये प्राह मनुरिक्षवा कवि ब्रवीत। श्री भगवान ने कहा, मैंने इस अमर योग विद्या का उपदेश सूर्य देव विवस्वान को दिया, और विवस्वान ने मनुष्यों के पिता मनु को उपदेश दिया, और मनु ने इसका उपदेश इक्ष्वाकु को दिया। देखिए ये चित्र के माध्यम से देखिए आप, तो भगवान पहले ये बता रहे हैं arjun को इस, इसका इतिहास कि ये पहले ये ज्ञान सर्वप्रथम मैंने सूर्यदेव, सूर्य जो जिस तरह हमारा पृथ्वी लोक है वैसे सूर्य लोक है, ठीक है। तो हम हम अपने कल्पना से ये आ, समझते हैं कि वहां पे कैसे लोग रहते होंगे, तो वहां भी जीव है, है ना, क्योंकि हम हम जो यहाँ पे जीव जो है वो हम पंचभूत से बने हैं। आगे हम सातवें अध्याय में पढ़ेंगे। हमारा दो जो कंस्टिट्यूएंट है बॉडी का कंस्टिट्यूएंट्स, वो पांच भूत से बना है। वहां का कंस्टिट्यूएंट कंस्टिट्यूएंट जो है वो किसी और चीज का है, है ना, वो अग्नि का है। तो सूर्य जो है वहां उस सतह के जो राजा थे उनका नाम था विवस्वान। तो भगवान कह रहे हैं कि ये जो विद्या है सबसे पहले मैंने सूर्य के राजा सूर्यदेव के जिनका नाम था विवस्वान, विवस्वान को दिया। विवस्वान ने ये जो ज्ञान है मनु को दिया। मनु जो है हमारे मनवंतर आएगा अभी, स्वयंभू मनु सबसे पहले पहला मनवंतर के, जिससे मनु के पिता, मन मनुष्यों के पिता वहीं से स्टार्ट होता है, जो हम English में पढ़ते हैं ना एडम ईव। तो एडम जो है वो vedic, वो उन्होंने थोड़ा भ्रंश कर दिया है, लेकिन यहाँ वेदों में है उनका नाम है मनु, जहाँ मनुष्यों के पिता। उन्होंने किसको दिया? उन्होंने अपने पुत्र इक्ष्वाकु को दिया। इक्ष्वाकु कौन थे? इक्ष्वाकु थे आ, कुरुवंश, रघुकुल, रघुकुल रघुकुल के पूर्वज, जिस रघुकुल में राम जी आते हैं तो उनके पूर्वज थे इक्ष्वाकु। तो ये क्या है, गीता परंपरा द्वारा कैसे चली आ रही है? सूर्यदेव ने सबसे पहले सूर्यदेव को दिया गया, सूर्यदेव ने मनु को दिया, मनु ने इक्ष्वाकु को दिया। ठीक है, ये पहला जान लीजिए। अब हम आगे जानेंगे कि कब दिया, सूर्यदेव को कब दिया। ठीक है, ये देखिए सबसे पहला सूर्यदेव और फिर विवस्वान से मनु, मनु से इक्ष्वाकु। चार, ये अब दूसरा श्लोक सबसे महत्व, बहुत महत्वपूर्ण श्लोक। एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजर्षयो विदु स कालेन महता योगो नष्ट परम तप। इस प्रकार यह परम विज्ञान गुरु परंपरा द्वारा प्राप्त किया गया और राज ऋषियों ने, एक एक शब्द को बहुत महत्वपूर्ण है, राज ऋषियों ने इसी विधि से इसे समझा। यहाँ राज ऋषि लिखा है, असुर नहीं लिखा, राज ऋषियों। फिर किंतु कालक्रम में यह परंपरा छीन हो गई है, अतः यह विज्ञान यथारूप में लुप्त हो गई है। तो इसमें दो तीन बहुत ही मुख्य चीजें हैं। एवं परंपरा प्राप्तम, तो ये ज्ञान कैसे लेना है? परंपरा, जो परंपरागत द्वारा, ठीक है। और भगवान बता रहे हैं एवं परंपरा प्राप्तम, ये परंपरा द्वारा राज ऋषियों को दिया गया। राज ऋषि को क्यों दिया गया? राज ऋषि कौन होते हैं? जो राजा, जो ऋषि भी होते हैं, क्योंकि वो भगवान की भक्ति करते हैं। नगर के राजा, देश के राजा, जो नगर, जो भक्त भी होते थे, उनको क्यों दिया जाता था? ताकि वो अपने जनता में, अपने जन जनार्द जनार्दन में गीता का ज्ञान प्रसार कर, प्रचार प्रसार कर सकें, ताकि अंत तक वो लोग सारे जो जन जनता है वो भगवान की भक्ति कर सके। तो ये मुख्य उद्देश्य था। यहाँ पे उन्होंने एक चीज राज ऋषियों का कहा गया है और किसी को असुर को नहीं कहा है ना। फिर अब ये भी बोल रहे हैं सकालने महता योगो नष्ट परम तप, लेकिन मैं आज तुमको ये क्यों बता रहा हूं, क्योंकि ये योग जो है, ये विद्या मुझे लग रहा है विनिष्ट हो गया है, ये परंपरा परंपरा के द्वारा जो आ रहा था वो डाइल्यूट हो गया है कहीं, तो इसीलिए ये ज्ञान दोबारा मैं तुमको यहाँ दे रहा हूं, है ना। इसी के लिए ये ज्ञान सर्वप्रथम विवस्वान को दिया। विवस्वान के बाद उन्होंने बोला कि ये ज्ञान मुझे छिन्न हो गया लगता है, तब फिर मैं आपको दे रहा हूं। चलिए अब थोड़ा सा परंपरा देखते हैं। एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजर्षयो विधु। तो हम गीता को एज इट इज क्यों कहते हैं, ये थोड़ा सा समझना है हमारे इंपॉर्टेंट है। एक एक शब्द समझिएगा। सो परंपरा किसको बोलते हैं? परंपरा मतलब जो जिसको भगवान ने चार लोगों को ये ज्ञान दिया था। वो चार लोग कौन है? ब्रह्मा जी, श्री लक्ष्मी यानी लक्ष्मी जी, शिवा जी लॉर्ड शिवा, और चार कुमार। चार कुमार कौन है? चार कुमार ब्रह्मा जी के पुत्र हैं। सबसे सबसे पहले पुत्र सनत, सनंदन, सनत कुमार और सनातन, ये चार लोग हैं। ये सर्वप्रथम इनको ही ये भगवान ने ये ज्ञान दिया। अब इनके जो डिसाइपल्स थे, जो लॉर्ड ब्रह्मा के, ब्रह्मा जी के जो डिसाइपल थे माधवाचार्य, लक्ष्मी जी के जो डिसाइपल थे जिन्होंने इस पूरे परंपरा को अग्रण अग्रणी उसको चलाया, वो रामानुजाचार्य थे। शिव जी के थे विष्णु स्वामी, और उसी तरह निम्बार्काचार्य थे चार कुमार के। हम लोग जो आते हैं वो किसमें आते हैं वो आगे आप देखेंगे। तो कहने का तात्पर्य यह है, जब भी आप कोई भी चीज पढ़ते हैं तो आप कभी भी कोई भी चीज क्रेडेंशियल, कोई मान लीजिए कल को क, क, आप कोई कॉलेज एडमिशन लेने जाते हैं तो आप उसका क्रेडेंशियल जान के ही तो जाते हैं। तो उसका क्रेडेंशियल क्या हुआ? उसकी परंपरा हुई कितने साल से। मान लीजिए कल को आप कोई इंजीनियरिंग कॉलेज में दाखिला लेने जाते हैं तो उसका आप परंपरा जानते हैं क्या क्रेडेंशियल है। आप यूं ही तो नहीं, मान लीजिए आपको इंजीनियरिंग ही पढ़ना है तो आप घर में तो किताब लेकर के इंजीनियरिंग नहीं पढ़ सकते, आपको दाखिला लेना पड़ेगा उस कॉलेज में, है ना, इंजीनियरिंग की कॉलेज में दाखिला लेना पड़ेगा। इसी तरह जब हम भगवत गीता पढ़ते हैं या कोई भी vedic टेक्स्ट पढ़ते हैं तो सबसे पहले हमें ये जानना है कि वो किस परंपरा से आती है, किस परंपरा से वो किसको बिलोंग करते हैं, किस परंपरा को बिलोंग करते हैं, क्योंकि भगवान ने इन्हीं चारों को दिया था और इनके ही डिसाइपल के थ्रू ऑथेंटिसिटी है, वही परंपरा है। अब देखिए हम किस में आते हैं, ये आ, हम आते हैं सबसे पहला जिसमें ब्रह्मा जी, ठीक है, ब्रह्मा जी, ये इसमें पहला krishna भगवान ने ब्रह्मा को दिया, ब्रह्मा ने नारद को दिया, नारद ने व्यास देव को दिया और व्यास देव ने माधवा को दिया, माधवा को दिया। तो हम इस परंपरा को गौड़ीय मधवा बोलते हैं, ब्रह्म गौड़ीय मधवा क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये ब्रह्मा जी से आया और ये आ, कहाँ गए बाईसवें में, हाँ भगवान चैतन्य जो बाईसवें में आते हैं, ये पूरा परंपरा है। बाईसवें में देखिएगा, चाहे आपके पास भगवत गीता का जो बुक है उसका जो पहला चैप्टर है उसके पहले उसके पहले पिछले वाले पेज में ये दिया रहता है। तो बाईसवां जो है भगवान चैतन्य ने, भगवान स्वयं जो आए थे आज से 500 साल के करीब पहले, भगवान स्वयं इस कलयुग में आए थे चैतन्य महाप्रभु के नाम से, जो पंच तत्व में हम लोग बोलते हैं। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने दो दो आ, बहुत ही प्रमुख आ, गुण जो है सभी संप्रदाय से लिया, और फिर ये जो संप्रदाय है ये हमारा ब्रह्म गौड़ीय माधवा ब्रह्म माधवा माधवा गौड़ीय संप्रदाय कहा कहा गया। और बत्तीसवें में आते हैं हमारे श्रील prabhupada. तो ये इस परंपरा के द्वारा हम गीता को, गीता का अध्ययन कर रहे हैं। तो परंपरा के द्वारा आने से क्या होता है कि जिस तरह भगवान ने बोला है उसी तरह आपको आ, मिलता है, मतलब बीच में कोई डाइल्यूशन, वही परंपरा का होता है कि कोई अपना मानसिक चिंतन नहीं डाल सकता, भगवान ने जैसा बोला है वैसा ही दिया, इसीलिए एज इट इज है, यथारूप, भगवान ने जैसा बोला वैसा ही। क्योंकि हमारे पास ये, हमारे किसी के पास इस परंपरा में ये आ, इतनी बुद्धि नहीं है कि हम अपनी मनोचिंतन उसमें डाल सकें, इसीलिए कहते हैं एज इट इज. थोड़ा सा अब आ, बहुत ही अब गणित है, चार पांच स्लाइड में गणित है, आपको जिसको गणित का शौक है वो उसको उनको बता देता हूं मैं, और जो थोड़ा सा जिनको डिफिकल्टी हो रहा है ये जानना लेकिन बहुत जरूरी है। इससे हम ये जानेंगे कि ब्रह्मा जी का उम्र क्या है, हमारा युग कौन सा है, हम किस युग में हैं, ठीक है। तो देखिए युग जो होते हैं वो चार युग होते हैं, जो नीचे में आप देख रहे हैं। हम जो हैं कलयुग में हैं। <clears throat> कलयुग का कितना साल हो रहा है वो आगे देखेंगे, पांच हजार एक सौ इकहत्तर साल ही बीता है। कुल, कुल कितना है कलयुग का? चार लाख बत्तीस हजार। उसको दो गुना मल्टीप्लाई कीजिएगा तो द्वापर युग हुआ। तो जो महाभारत हुआ वो इस युग में हुआ, द्वापर युग। द्वापर युग के बिल्कुल एंड में जब कलयुग आने वाला था उसके जस्ट पहले महाभारत की महा, महाभारत हुआ। इससे कलयुग का तीन गुना मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आता है त्रेता युग, जब रामायण हुआ। और सबसे पहले आता है सतयुग, ठीक है, जिसमें नरसिंह देव की, हिरण्यकशिपु और नरसिंह देव का ये हुआ। तो ये होता है मल्टीप्लाई बाय फोर। कलयुग चार लाख बत्तीस हजार, उसको मल्टीप्लाई कीजिए दो से तो आ जाएगा आठ लाख चौसठ हजार, वो द्वापर युग हो गया। और कलयुग के चार लाख से बत्तीस से तीन गुना मल्टीप्लाई कीजिएगा तो त्रेता युग, और चार गुना मल्टीप्लाई कीजिएगा तो सतयुग, ठीक है। इन दोनों, इन चारों को जोड़िएगा तो आता है एक दिव्य युग, जो करीबन तैंतालीस लाख साल का आता है, ठीक है, एक दिव्य युग। इसी तरह के इकहत्तर दिव्य युग से बनता एक मनवंतर, ठीक है। एक मनवंतर में, हर एक मनवंतर में मनु आते हैं, जिसका अभी मनु का जिक्र हुआ था। मनु तो हम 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 जो हैं अभी सातवां हाँ मनवंतर चल रहा है हमारा, है ना। तो इकहत्तर दिव्य युग, इकहत्तर दिव्य युग का करीबन आ गया तीन सौ छह, जो यहाँ पर कैलकुलेशन किया हुआ है वो देखते जाइए आप बस। तो इकहत्तर जो दिव्य युग है उसका एक मनवंतर बनता है, जो करीबन 306 मिलियन ईयर्स है, ठीक है। आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है ना। चार लाख बत्तीस मिलियन ईयर को चार तैतालीस लाख को इकहत्तर से गुना कीजिएगा तो तीन सौ सात मिलियन ईयर्स के करीब आएगा। ये एक मनवंतर यानी चौदह मनवंतर, चौदह मनवंतर का एक कल्प होता है, वन कल्प, ठीक है। जैसे डे ऑफ ब्रह्मा लिख रहा है ना, वन वन कल्प होता है वो एक। इसी तरह चौदह मनवंतर का एक दिन हुआ भगवान का, ब्रह्मा जी का। और इसी तरह चौदह इतना ही होता है उनका रात्रि, चौदह मनवंतर का दिन और चौदह संध्या का रात्रि। तो ब्रह्मा का एक दिन करीबन 4.232 बिलियन ईयर्स है। अब ये गुना करके देखिएगा तो आपको मिल जाएगा। इकहत्तर को, इकहत्तर जो है ये इकहत्तर को चौदह से मल्टीप्लाई कीजिए, ये आ जाएगा। तो ब्रह्मा जी का एक दिन कितना हो गया? 4.3 बिलियन ईयर्स। ब्रह्मा जी कितना साल जीते हैं? सौ साल। उनकी उम्र कितनी है? हंड्रेड ईयर्स, ठीक है। Hundred years equals to how much? तीन सौ ग्यारह ट्रिलियन ईयर, तीन सौ ग्यारह ट्रिलियन ईयर्स। यानी जो ये चार four point three two billion year आया, इसको मल्टीप्लाई कीजिए सौ से तो Four point three two into two, इसके बाद ये तीन सौ ग्यारह ट्रिलियन ईयर्स आएगा, ठीक है। तो ये मोटा, ये बिल्कुल अप्रॉक्स कैलकुलेशन है। आप बोलेंगे कि आपको कैसे मालूम कि ब्रह्मा जी का सौ साल होता है, तो गीता में आगे हम हम लोग पढ़ेंगे आठवें अध्याय में, आप ब्रह्मात् भुवनात् लोकान पुनर्वर्तिनो अर्जुना, जहाँ पे भगवान बताते हैं कि इसमें इस भौतिक युग में सबसे उच्च लोक ब्रह्मा जी का है, लेकिन वहां भी मर जन्म और मृत्यु का चक्कर लगा रहता है। तो ब्रह्मा जी का भी उम्र जो है वो फिक्स है, सौ साल का उम्र है। हाँ, उनका उम्र बहुत लंबा है, तीन सौ ग्यारह ट्रिलियन ईयर्स के करीब है, ठीक है। प्रभु जी आप लोग का जो क्वेश्चन है पार्क करके रखिए, अंत में लेंगे, है ना, नहीं तो अभी सेशन बहुत स्लाइड जाना है। तो आ, ब्रह्मा जी का जीवन कितना है तो ये कैलकुलेट करके देख लीजिए। पचास, अभी ब्रह्मा जी के पचास साल हो गए हैं, तो आप कैलकुलेशन करके देख सकते हैं अपने पीडीएफ में, आराम से बैठ करके कैलकुलेशन कीजिएगा कितना आता है। एक सौ कुल मिला के तीन सौ ग्यारह ट्रिलियन ईयर्स है, तो अभी आधा बीता है ब्रह्मा जी का, तो एक सौ पचपन ट्रिलियन ईयर हुआ। इसका कैलकुलेशन कैसे आया? और छह मनवंतर खत्म हुए हैं, हम लोग अभी सातवें मनवंतर में हैं। इस सातवें मनवंतर आ, हमारे मनु हैं, उनका नाम है स्वयंभू मनु, ठीक है। और ये सातवें मनवंतर के सत्ताईसवें चतुर्युग में हम लोग हैं, और इस, ठीक है, सत्ताईसवें चतुर्युग, जैसे एक चतुर्युग बताया ना मैंने कि आ, सबको जोड़ दीजिए, यानी हर चतुर्युग में एक आ, कलयुग है, एक द्वापर है, एक त्रेता है, एक सतयुग है। तो हम जिस युग में हैं इसी चतुर्युग में द्वापर भी आया है। तो ब्रह्मा जी का कैलकुलेशन देख लीजिए, ये आ, बहुत ही सरल है, थोड़े से आप कैलकुलेशन बैठाइएगा, दो मिनट दिमाग लगाइएगा, बिल्कुल ये कैलकुलेशन आपके दिमाग में। कलयुग का कितना साल बीता है, पांच हजार ग्यारह, पांच हजार एक सौ सत्रह साल बीता है, ठीक है। और ब्रह्मा का कितने, ब्रह्मा जी की कितना कितना वर्ष हुआ है, एक सौ पचपन ट्रिलियन ईयर्स, ठीक है, यस। अब मनु के जीवन की चर्चा करते हैं, मनु कितने साल, तभी हमको पता चलेगा ना कि मनु के जो भगवान ने बताया बताया ना, एवं परंपरा प्राप्तम इमं राज, ए, कि मैंने सबसे पहला ज्ञान सूर्य विवस्वान को दिया, विवस्वान ने मनु को दिया। तो हमको पता को तो करना पड़ेगा कि कितना साल पहले मनु को ये ज्ञान दिया गया। तो ये कैलकुलेशन आता है कि आ, मनु को करीबन बारह सौ लाख यानी बारह करोड़ साल पहले विवस्वान को ये ज्ञान भगवान ने दिया। बारह बारह करोड़ बारह करोड़ साल, ये आप कैलकुलेशन कर लीजिए। सरल कैलकुलेशन है, बहुत ही सरल है, ठीक है। सत्ताईस अभी युग बीते हैं, ठीक है, इसमें सत्ताईस युग जैसे मैंने बताया अभी, ठीक है। और इसमें सत्य त्रेता को मल्टीप्लाई कीजिएगा नौ से, नौ से कैसे क्यों मल्टीप्लाई करिएगा, क्योंकि आप एक्स प्लस टू, जैसे मैंने बोला आपको, अगर कलयुग को एक्स मानते हैं तो उसका डबल होगा कितना, कौन सा उनका डबल होगा आपको द्वापर यानी two x, Treta three x and आपका सतयुग फोर एक्स। तो सबको मल्टी जोड़िएगा तो टेन एक्स के करीब आएगा, ठीक है। तो एक को हटाइए तो नाइन बचेगा। तो करीबन आप मोटा मोटी देख के रखिए बारह सौ साल पहले लिया, यानी बारह करोड़ साल पहले ना, बारह बारह करोड़ साल पहले विवस्वान को भगवान ने ये ज्ञान दिया। अब क्या, अब धरती पे कब आई, धरती पे कब आई वो देखते हैं। तो कब आई धरती पे, जब ये त्रेता युग की शुरुआत में भगवान ने इस विज्ञान को विवस्वान को, विवस्वान ने मनु तक पहुंचाया। मनु मानव जाति के पिता होने के नाते इसे अपने पुत्र महाराज इक्ष्वाकु को दिया, जो इस पृथ्वी ग्रह के राजा थे और रघुवंश के पूर्वज थे। तो मनु का उम्र निकालिए, मनु का उम्र कब निकालेंगे, जैसे मैंने बोला कि त्रेता युग के शुरू में आए थे वो, क्योंकि वो रघुकुल के वंश ये थे, पूर्वज थे, तो उनका कैलकुलेशन निकालिएगा, करीबन बीस लाख साल आएगा। तो ये जो पृथ्वी पे करवाई इक्ष्वाकु के द्वारा बीस लाख साल पहले, ठीक है, मोटा मोटा कैलकुलेशन ध्यान में रखिए। तो ये इससे आपको अच्छे से याद रहेगा। ब्रह्मा जी का एक सेकंड जो है हमारा एक लाख साल है, ये मोटा मोटा याद रखिए आप। ये सरल है याद करने के लिए ये स्लाइड, कि कोई भी आपसे पूछता है कि ब्रह्मा जी का कितना हुआ तो आप ये कैलकुलेशन दिखा सकते हैं, पीडीएफ में पढ़ लीजिए। कल को कोई भी कंफ्यूजन होता है आकर के मेरे से एक बार डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो इसको कैलकुलेशन कर लेंगे तो हमारा समय बहुत चला जाएगा। ब्रह्मा जी का एक सेकंड जो है वो एक लाख साल है हमारा। पर अब अब ये हमारे सबके मन में प्रश्न आ रहा है कि जब भगवान ने बारह करोड़ साल पहले विवस्वान को दिया है तो arjun पूछते हैं, पर आप मेरे समकालीन कैसे, आप मेरे पास ही हैं, कैसे हैं? तो arjun arjun ये क्या स्वयं के लिए पूछ रहा है? नहीं, arjun उन सबों के लिए पूछ रहा है, हम जैसों के लिए, कि जो जो अपने स्वयं पे विश्वास नहीं है हम लोगों को, तो क्योंकि उनको मालूम है कि कलयुग जो है प्रयाण अल्पायुष, यहाँ पे मंद सुमंदमतियों लोग रहेंगे, यानी जिनकी जो मंद सुमंदमतियों, ठीक है, मंद बुद्धिया, तो इस तरह के तीन कैरेक्टरिस्टिक बताए हैं कलयुग में, जिन जो डिस्टर्ब्ड हैं, विचलित रहते हैं, तो उनको मालूम है यहाँ के लोग क्वेश्चन करेंगे कि अभी आप मेरे समकक्ष हैं, लेकिन आप तो बोल रहे हैं बारह बारह करोड़ साल पहले मैंने ये दे दिया है। तो arjun जो है ये प्रश्न जो है वो हमारे प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। जिस तरह आप मान लीजिए एक न्यूज में रिपोर्टर जो है, न्यूज के जो रिपोर्टर है वो स्वयं के लिए, स्वयं खुद के लिए प्रश्न नहीं करता, वो सबों के लिए प्रश्न करता है। अब आते हैं बहुत मुख्य विषय में, krishna का अवतरण कैसे होता है। अजो अपि सन अव्ययात्मा भूतानाम ईश्वरोपि सन प्रकृति स्वामी धिष्ठाय संभवा मैं आत्मया। यद्यपि मैं अजन्मा तथा अविनाशी हूँ और यदि मैं समस्त जीवों का स्वामी हूँ, सभी जीवों का स्वामी हूँ, तो भी प्रत्येक युग में मैं अपने दिव्य आदि दिव्य स्वरूप को प्रकट होता हूँ। तात्पर्य में prabhupada जी क्या लिखते हैं, भगवान सामान्य जीव की भांति शरीर पर परिवर्तन नहीं करते। हम्म इस जन्म बद्ध जीव का एक प्रकार का शरीर हो सकता है, किंतु अगले जन्म में दूसरा शरीर रह सकता है। तो यहाँ क्या कह रहे हैं भगवान, अजो अपि सन अव्यय आत्मा, कि मैं अपना शरीर नहीं बदलता। भगवान ने बोला ना कि arjun ने पूछा कि आप तो समकक्ष मेरे सामने कैसे हैं, तो भगवान कह रहे हैं मैं अपना शरीर नहीं बदलता, मेरा शरीर वही रहता है। हम जीव आत्मा का शरीर बदलता है। भौतिक जगत में जीव का कोई स्थायी शरीर नहीं है, अपितु वह एक शरीर से दूसरे शरीर में देहांतरण करता रहता है, किंतु भगवान ऐसा नहीं करते। जब भी वे प्रकट होते हैं तो अपने अंतरंगा शक्ति से वे अपने उसी उदय शरीर में प्रकट होते हैं। दूसरे शब्दों में श्री krishna इस जगत में अपने आदि शाश्वत स्वरूप में दो भुजाओं में बांसुरी धारण किए अवतरित होते हैं, यद्यपि वे अपने उसी दिव्य शरीर में प्रकट होते हैं और ब्रह्मांड के स्वामी होते हैं, तो भी ऐसा लगता है कि वे सामान्य जीव की भांति प्रकट हो रहे हैं। यद्यपि उनका शरीर भौतिक शरीर की भांति क्षीण नहीं होता, फिर भी ऐसा प्रतीत होता है कि भगवान krishna बालपन से कुमार अवस्था तथा कुमार अवस्था से तरुण अवस्था प्राप्त करते हैं, किंतु आश्चर्य तो यह है कि वे कभी भी युवा अवस्था से आगे नहीं बढ़ते। तो ब्रह्मा जी बोलते हैं अद्वैतम अच्युतमनादिरनंत रूपम आदम पुराण पुरुषम नव यौवनम च वेदेषु दुर्लभमदुर्लभमात्म गोविंदमादि पुरुषम तम हम भजामि। कि भगवान का आपने कोई वृद्ध शरीर देखा कभी? नहीं देखा होगा, क्योंकि भगवान कभी वृद्ध होते ही नहीं। पर महाभारत की जब युद्ध हो रहा था तब भी वो 125 उनके पर, पौत्र थे, 125 वर्ष का करीब उनका आयु, आयु था। तो ब्रह्मा जी बोलते हैं वो हमेशा नव यौवन रहते हैं, आदम पुरानो पुरुषम नव, नव यौवनम च। तो भगवान का जो शरीर है वो दिव्य शरीर है, ठीक है, और हमारा शरीर बदलता है, भगवान का शरीर नहीं बदलता। Krishna का अवतरण, Krishna का अवतरण कब होता है? अभी हमने क्या देखा, Krishna कैसे होता है, तो दिव्य शरीर के द्वारा होता है भगवान का अवतरण। कब होता है? यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानि भवति भारत अभ्युत्थानं धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। हे भरतवंशी, जब भी, जब भी मैं, जब, जब भी और जहां भी धर्म का पतन होता है और अधर्म की प्रधानता होने लगती है, तब, तब तब मैं अवतार लेता हूं। तो भगवान अपना अवतरण कब होता है? जब दो चीज होता है, जब धर्म का पतन होता है, धर्म का पतन भी हो गया और अधर्म की प्रधानता बढ़ गई, जैसे महाभारत के समय हुआ, धर्म का पतन तो हुआ ही, ठीक है, कि एक ही युग में युधिष्ठिर धृतराष्ट्र ने अपने ही भाई के बेटे को मैं और तुम धृतराष्ट्र उवाचा बोल दिया था ना पहले श्लोक में कि मैं और पांडु के पुत्र, जबकि ये भी उन्हीं के पुत्र थे, तो धर्म का पतन हो गया ना यहाँ पे, ठीक है। द्रौपदी के का चीरहरण हुआ, धर्म का पतन हुआ और अधर्म बढ़ गया, अधर्म भी बढ़ गया। कैसे अधर्म बढ़ गया कि पितामह हम लोग थे, सारे लोग थे, उनके रहते द्रौपदी का के साथ इतना दुर्व्यवहार हुआ, तो धर्म का अधर्म बढ़ गया। तो भगवान कब आते हैं? जब धर्म की प्रधानता पतन होता है और अधर्म बढ़ जाता है। क्यों होता है? परित्रा परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। भक्तों का उद्धार करने, दुष्टों का विनाश करने तथा धर्म की फिर से स्थापना करने के लिए मैं हर युग में प्रकट होता हूं। तो तीन कारण से आते हैं भगवान, उद्धार करने, असुरों का विनाश करने और धर्म की पुनर्स्थापना करने। जो युधिष्ठिर के रूप में सबका वध करवा करके युधिष्ठिर के रूप में उन्होंने पूरा फिर से पुनर्स्थापना करी। भगवान के ऐसे अनेक अनुचर हैं, तात्पर्य पढ़ लेते हैं। भगवान के ऐसे अनेक अनुचर हैं जो असुर, असुरों का संहार करने में सक्षम है, किंतु भगवान तो अपने उस निष्काम भक्तों को तुष्ट करने के लिए विशेष रूप से अवतरित अवतार लेते हैं जो, जो असुरों द्वारा निरंतर तंग किए जाते हैं।
असुर भक्त को तंग करता है, भले ही वह उसका सगा संबंधी क्यों ना हो। यद्यपि प्रहलाद महाराज हिरण्यकशिपु के पुत्र थे, किंतु तो भी वे अपने पिता द्वारा उत्पीड़ित थे। इसी प्रकार krishna की माता देवकी यद्यपि कंस की बहन थी, किंतु उन्हें कथा तथा उनके पति वासुदेव के लिए इसलिए दंडित किया गया था क्योंकि उनसे krishna का जन्म लेना था। अतः भगवान krishna मुख्यतः देवकी के उद्धार करने के लिए प्रकट हुए थे, कंस को मारने के लिए नहीं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट। किंतु ये तो कार्य एक साथ संपन्न हो गए। अतः यह कहा जाता है कि भगवान भक्त का उद्धार करने तथा दुष्टों असुर का संहार करने के लिए विभिन्न अवतार लेते हैं। तो इसमें एक चीज मानना होगा, एक चीज आप समझिए कि भगवान, हम जब भी समझते हैं कि भगवान का अवतरण क्यों होता है तो हमको ऐसा लगता है भगवान असुरों का वध करने आते हैं। नहीं, असुरों का वध करने नहीं आते हैं। सबसे पहला उन्होंने क्या कहा, परित्राणाय साधूनाम, यानी मैं भक्तों का उद्धार करने आता हूँ। और उसके साथ साथ कहते कोई असुर का वध करने के लिए उनको आने की आवश्यकता नहीं है, अपनो अपने देवी देवताओं के द्वारा वध करवा सकते हैं, है ना, उनको आने की आवश्यकता नहीं। वो क्यों आते हैं? क्योंकि भगवान भक्त वत्सल हैं, भक्त को प्रेम देने के लिए आते हैं, भक्त से मिलने आते हैं। और उनके साथ ही परित्राणाय साधुनाम, उनके साथ ही फिर दुष्टों का संहार करते हैं और धर्म की पुनर्स्थापना करते हैं। तो ये ध्यान में रखिएगा, उनका प्राइमरी क्या पार्ट है, प्राइमरी काम है प्रेम प्रदान करना भक्तों का, सेकेंडरी काम है असुरों का वध करना। अच्छा, हम यहाँ तक पहुंच गए। अब हम krishna को जानने का क्या लाभ है, krishna को हम जान गए तो क्या लाभ है? जन्म कर्म च मे दिव्यम यो वेति तत्वतः त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म नैति मामिति सो अर्जुना। हे arjun, जो मेरे आविर्भाव तथा कर्मों के दिव्य प्रकृति को जानता है, वे इस शरीर को छोड़ने पर इस भौतिक संसार में पुनः जन्म नहीं लेता, अपितु मेरे सनातन धाम को प्राप्त होता है। तो क्या अगर जो ये जान गया कि भगवान दिव्य हैं, भगवान का जो भगवान ने कहा कि अजो अपि सन अव्यय आत्मा भूतानाम ईश्वरोपि सन, यानी मेरा जो जन्म है वो दिव्य है। यहाँ पर क्या बता रहे हैं भगवान कि मेरा जन्म भी दिव्य है, मेरा कर्म भी दिव्य है। तो बहुत लोग असुर लोग सोचते हैं कि भगवान भगवान की दो कर्म होते हैं, दो लीलाएं होते हैं, एक तो लौकिक, एक अलौकिक। यानी आ, एक होता है जो हम देखते हैं कि भगवान ने आ, बाल गोपाल में जब थे तो माखन चुरा लिया, वो लौकिक हो गया। ग्वाल बाल के साथ खेल लिए, वो लौकिक हो गया। तो हम समझते हैं अरे भगवान ने चोरी की, तो असुर सोचते हैं मैं भी चोरी करूंगा, भगवान तो खेल रहे हैं ग्वाल बालों के साथ तो मैं भी खेल रहा हूँ, तो भगवान उसको क्यों भगवान माने। लेकिन वो नहीं जानते भगवान का एक और लीला है अलौकिक। वो क्या है, भगवान पांच वर्ष के उम्र में ही गोवर्धन पर्वत उठाते हैं, वो अलौकिक है, है ना।
और छोटी सी उम्र में कई केशु मधु कई असुरों का वध करते हैं, तो अलौकिक लीलाएं हैं, तो असुर समझ नहीं पाते हैं। जो समझ जाता है, जन्म कर्म चे में दिव्य, भगवान का कर्म भी दिव्य है और जन्म भी दिव्य है। भगवान अपना खुद माता पिता चुन सकते हैं, वो उन्होंने चुना था देवकी के गर्भ में आने के लिए, हम नहीं चुन सकते, असुर नहीं चुन सकते, कोई भी नहीं चुन सकता, भगवान चुनते हैं अपने जन्म को भी और अपने कर्म को भी। और जो ये समझ जाता है तो वो तो मान जाता है कि नहीं वो भगवान है, है ना। और जो ये जान जाता है वो भगवान के सनातन धर्म को प्राप्त होता है। Krishna और हमारे बीच का अंतर क्या है? Krishna का स्वरूप आध्यात्मिक है, हमारा स्वरूप अस्थाई है, ठीक है। तो हमने जैसे आपको बताया कि भगवान का कभी भगवान दिव्य हैं, शरीर दिव्य है, उनका शरीर वही रहता है, क्योंकि भगवान का आत्मा और शरीर में कोई भेद नहीं है, उनका आत्मा ही शरीर है। हमारा आत्मा और शरीर, हमारा शरीर के ऊपर आत्मा के ऊपर शरीर रूपी कपड़ा है या आवरण है, ठीक है। तो भगवान नव यौवन रहते हैं तो वो दिव्य हैं, हम हमारा जो स्वरूप है अस्थाई है। भगवान हम माया द्वारा नियंत्रित होते हैं। हम अपने आप को तीसरे कल में पढ़ा था ना हमने, प्रकृति क्रियमाणानि गुणे कर्मणि सर्वशः अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता रमिति मन्यते। तो भगवान हमारा जो है, हम यहाँ पे आकर के खुद को कर्ता समझने बढ़ समझने लग जाते हैं, अरे ये तो मैंने किया है, ये इसका सक्सेस तो मैं मुझे मिलना चाहिए। लेकिन भगवान क्या है? भगवान इसके नियंत्रण है, नियंत्रक हैं। हम नियंत्रित होते हैं, भगवान इसके नियंत्रण नियंत्रण करते हैं, भगवान इसको नियंत्रण करते हैं, ठीक है। प्रकृति को जो नियंत्रित है वो भगवान है। हम लोग दसवें अध्याय में पढ़ेंगे जब वो कहेंगे अहम सर्वस्व प्रभु मत्त सर्वम प्रवर्तते इति मता भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता। मैं सबको संचालन मैं करता हूं, ऐसा बताएंगे दसवें अध्याय में। बहुत अच्छा श्लोक है। ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस्तथे भजामि हम मम वर्तमानुवर्तन्ते मनुष्य पार्थ सर्वशः। अब इस श्लोक में भगवान बता रहे हैं कि ठीक है, जन्म पिछले बार में हमने देख लिया कि जन्म कर्म च मे दिव्यम, तो फिर भक्त के भक्तों के साथ वो आदान प्रदान कैसे करेंगे? भक्तों के साथ नहीं, किसी के साथ भी कैसे आदान प्रदान करेंगे? ये मत तो बोल रहे हैं जिस भाव से सारे लोग मेरी शरण ग्रहण करते हैं उसी के अनुरूप मैं उनको फल देता हूं, उन्हें फल देता हूं। हे पार्थ, प्रत्येक व्यक्ति सभी प्रकार से मेरे पथ का अनुगमन करता है। कोई एक भक्त Krishna को परम स्वामी के रूप में चाह सकता है, दूसरा अपने सखा के रूप में, तीसरा अपने पुत्र के रूप में और चौथा अपने प्रेमी के रूप में। Krishna सभी भक्तों को समान रूप से उनके प्रेम की प्रगाढ़ता के अनुसार फल देते हैं। तो प्रथम दिन आया था ना प्रश्न, किसी ने प्रश्न करा था ना कि मैं राम जी को पूछता हूँ, Krishna को पूछ सकता हूँ क्या? तो क्या फर्क है यहाँ पे दिखता है कोई फर्क नहीं है, दो दोनों ही भगवान हैं। लेकिन भगवान में क्या, भगवान रसराज हैं। पांच रस के वो पांच रस पाया जाता है उनमें। वो क्या रस है? शांत रस, साख्य रस। यानी आप शांत रस का क्या मतलब हुआ, आप भगवान को स्वामी मान करके उनको पूजा कर सकते हैं, उनकी शरणागति ले सकते हैं, है ना। साख्य रस, सुदामा सखा के रूप में, arjun सखा के रूप में उनको प्रेम कर सकता है, ठीक है। दास्य रस, दास के रूप में हनुमान जी दास थे राम, भगवान राम के दास के रूप में। वात्सल्य, ठीक है, वात्सल्य मतलब माता पिता, तो उन्होंने ये सुख देवकी को भी दिया, यशोदा माँ को भी दिया, तो पुत्र बन करके आ, उनको ये सुख भी देते हैं, ठीक है। और माधुर्य रस यानी प्रेमी के रूप में, तो प्रेमी के रूप में गोपियों के साथ प्रेमी के रूप में उनका भक्ति था। तो भगवान जिस रूप में आदान, भगवान यहाँ कहते हैं मैं जो मेरे को जिस रूप में मेरे से प्रेम करेगा मैं उसी रूप में आदान प्रदान करूंगा। अब आप ये कहेंगे कि असुर लोग के साथ क्या करेंगे, असुर के साथ आदान प्रदान नहीं करेंगे, तो असुर तो भगवान से ईर्ष्या करना चाहता है ना। दुर्योधन को तो दुर्यो दुर्योधन कह रहा हूँ, धृतराष्ट्र को तो उन्होंने अपना arjun को भी विराट रूप दिखाया था, उससे पहले तो धृतराष्ट्र को भी विराट रूप दिखाया। धृतराष्ट्र को तो उन्होंने आंखों की रोशनी भी लौटा दी थी। इसके बाद बाद भी वो विराट रूप को देखने के लिए मना कर दिए कि मैं ये रूप नहीं देखूंगा, मुझे मेरी आंख की पट्टी बांध दो। तो असुर क्या चाहता है? असुर तो भगवान को समझना ही नहीं चाहता, तो भगवान उसको वही चीज देते हैं, भगवान उसको वही नासमझी देते हैं। कंस कंस को जब मारने के लिए गए भगवान, है ना, जब तो वहां पे कई लोग जो थे भगवान को प्रेमी के रूप में देख रहे थे, कई लोग उनको भगवान को उनके पुत्र के रूप में देख रहे थे। कंस क्या देख रहा था कि देखो ये यमराज, भगवान को यमराज के रूप में देख रहा था, तो भगवान को यमराज के रूप में देख रहा था, वही रूप दिखाया उन्होंने। तो वो असुर के साथ भी वही करते हैं जो वो देखना चाहता है। तो इसीलिए कह रहे हैं ये यथा माम प्रपदन्ते तांस थे बजामहे। तो ये कुछ चित्र हैं, तो देख लीजिए, जिस रूप में भगवान की सेवा करेंगे भगवान उसी रूप में आदान प्रदान करते हैं। इस संसार में मनुष्य सकाम कर्मों कर्मों में सिद्धि चाहते हैं, फलस्वरूप वे देवताओं की पूजा करते हैं। निसंदेह इस संसार में मनुष्यों का सकाम कर्म का फल शीघ्र प्राप्त होता है। तो इस जगत के देवता देवताओं के विषय में भ्रांत धारणा है और विद्वता का दंभ करने वाले अल्पज्ञ मनुष्य इन देवताओं को परमेश्वर के विभिन्न रूप मान बैठते हैं। तो कल हमने इसका विस्तार विस्तार में पढ़ा था कि देवता जो है भगवान के अधिकृत अधिकारी हैं और वस्तुतः ये देवता ईश्वर के विभिन्न रूप नहीं, किंतु वे ईश्वर के विभिन्न अंश हैं। तो यहाँ पर क्लियर है कि वो भगवान के रूप नहीं है, वो अंश हैं। जिस तरह भगवान पेड़ के जड़ हैं, पेड़ हैं, तो वो उनके पत्ते, फूल, स्टेम्स, ब्रांचेस, वो है, अंश हैं। ठीक है, तो जड़ में पानी डाल दीजिए, स्वतः सबको पोषण हो जाएगा। ईश्वर तो एक है, किंतु अंश अनेक है। ईश्वर एक है, ईश्वर परम krishna है, है ना। तो हम हम कई भूल करते हैं ना, हम कभी कई जगह आप देखते होंगे कि कभी कभी सितारों को, एक्टर को, एक्ट्रेस को, देवताओं, मतलब बहुत सारा हम नेता को भगवान मान लेते हैं। तो भगवान यहाँ क्लियर कर रहे हैं कि किसको भगवान कौन है। अब ये बहुत ही फेमस श्लोक है, चातुर्वर्ण्य मया शिष्टम गुण कर्म विभागश तस्यम कर्तारमपि माम विद्य कर्तारम अव्ययम। प्रकृति के तीन गुणों और उनसे संबंध कर्म के अनुसार मेरे द्वारा मानव समाज के चार विभाग रचे गए। यद्यपि मैं इस व्यवस्था का सृष्टा हूं, किंतु तुम यह जान लो कि मैं इतने पर भी अव्यय अकर्ता हूं। तो यहाँ पे भगवान क्या बता रहे हैं? भगवान बता रहे हैं कि ये जो आ, समाज है, ये समाज को मैंने चार वर्ण और आश्रमों में बांटा है। ठीक है, तो आप लोग, बहुत लोग का ये हो गया, देखो ये जो भी आ, जाति प्रथा जो चल रही है तो भगवान नहीं करा है, तो इसका तो भगवान ही बोल रहे हैं चातुर्वर्णीय माया सिस्टम। लेकिन भगवान यहाँ काम क्या बोल रहे हैं? चातुर्वर्णीय माया सिस्टम गुणः कर्म विभागशः, मैंने गुण के आधार पर विभा, विभाजित किया, ना कि जन्म के आधार पर। ठीक है, वो चार वर्ण और चार आश्रम कौन से हैं? चार वर्ण हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्र। आश्रम कौन से हैं? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। तो जैसे आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं, सबका अपना वृत्तिपरक कार्य है। ठीक है, अब ये ब्राह्मण का कार्य क्या है? भगवान को, भगवान का प्रचार प्रसार करना, उनके शब्दों का, उनकी लीलाओं का प्रचार प्रचार करना और सभी जन जनता को भगवान के साथ जोड़ना। क्षत्रिय का धर्म क्या है? क्षत्रिय का धर्म है रक्षा। वैश्य का धर्म है अन्न उपार्जन करना। अठारहवें अध्याय में डिटेल में पढ़ेंगे। अन्न उपार्जन करना जो दिखा रहे हैं ये जो फार्मर है। और शूद्र का क्या कार्य है? शूद्र का ये कार्य है कि सबकी सेवा करना। ये शूद्र का ये गुण के आधार पर है। डॉक्टर ये नहीं कि डॉक्टर का लड़का डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर का लड़का इंजीनियर बनेगा, नहीं, गुण के आधार पर, जो गुणी होगा उसके आधार पर भगवान ने ये विभाजित किया। क्यों विभाजित किया? क्यों? क्योंकि ये सारे लोग जो है आ, पशु जीवन से मनुष्य का जीवन हमें मिला है, तो मनुष्य का जीवन मिला है भगवान की सेवा करने के लिए। नहीं तो आहार निद्रा भय मैथुनम च, है ना, संयम एतत् पशु भी नारणम। नहीं तो हमारा भी, हम पशु से अलग कैसे हुए? क्योंकि हम पशु से ऐसे अलग हुए हैं तब ताकि ये जो चार वर्ण भगवान ने बांटे हैं गुणों के आधार पर, हम अपने गुणों का, गुणों के द्वारा वृत्ति पर कार्य कर, कार्य करें जो वेदों में वर्णित है, और उसके द्वारा भगवान की प्राप्ति कर सकें। इसीलिए ये विभाजित किया गया है ना। न माम कर्माणि लिम्पन्ति न मे कर्म फले स्पृहा इति माम यो अभ्यभिजानति कर्मभिर्न स बध्यते। मुझ पर किसी कर्म का प्रभाव नहीं पड़ता, ना ही मैं कर्म फल की कामना करता हूं। जो मेरे संबंध में इस सत्य को जानता है जानता है वह कभी भी कर्मों के पाश में नहीं बनता। तो भगवान लेकिन इससे अलग हैं, भगवान इससे परे हैं। भगवान ने तो बना दिया ये गुण, लेकिन भगवान परे हैं। कैसे? कि मान लीजिए एक राजा अपने कानून बनाता है तो राजा के लिए वो कानून लागू नहीं होता है। यानी मान लीजिए एक कंपनी का ओनर है, तो कंपनी का ओनर ने एक कंपनी चला और उसके एम्प्लॉय ने कुछ करा है, तो कंपनी का ओनर ओन नहीं करता उस चीज को। उसी तरह भगवान इससे परे हैं, भगवान पे ये चीज लागू नहीं होता। जैसे प्राचीन काल में समस्त मुक्तात्माओं ने मेरी दिव्य प्रकृति को जान लिया, प्रकृति जान करके ही कर्म किया। अतः तुम्हें चाहिए कि इन पद चिन्हों का अनुसरण करते हुए अपने कर्तव्य का पालन करो। मनुष्य की दो श्रेणियां हैं, कुछ के मनों में दूषित विचार भरे रहते हैं और कुछ के भौतिक दृष्टि से स्वतंत्र होते हैं। Krishna भावनामृत इन दोनों दोनों श्रेणियों के व्यक्तित्वों को व्यक्तियों के लिए समान रूप से लाभप्रद है। जिनके मनों में दूषित विचार भरे हैं उन्हें चाहिए कि भक्ति के अनुष्ठानों का पालन करते हुए क्रमिक शुद्धिकरण के लिए Krishna भावनामृत को ग्रहण करें, और जिनके मन पहले से ही अशुद्धियां से स्वच्छ हो चुके हैं वे उसी Krishna भावनामृत में अग्रसर होते रहें, जिनसे अन्य लोग उनके आदर्श कार्य का अनुसरण कर सके और लाभ उठा सके। तो यहाँ भगवान क्या बोल रहे हैं? भगवान बता रहे हैं कि जो पहले arjun को बोले, जिस तरह सूर्यदेव को मैंने ये ज्ञान दिया था और उन्होंने इसका पालन किया, तुम भी उसी उन्हीं का अनुसरण करो और उनका अनुसरण करके सीखो। कर्मणो अपि बोधव्यम बोधव्यम च विकर्मण अकर्मणश्च बोधव्यम गहना कर्मणो गति। कर्म की बारीकियों को समझना अत्यंत कठिन है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बताता हूँ आपको, इसमें तीन चार स्लाइड है। कर्म की बारीकियां को समझ आ, समझना अत्यंत कठिन है। अतः मनुष्य को चाहिए कि वह यह ठीक से जान जाने की कर्म क्या है, विकर्म क्या है और अकर्म क्या है। देखिए कर्म कर्म का तीन भाग है। कर्म तीन आ, आ, तीन तरह के कर्म है। पहला कर्म बोला जाता है जो लिखे हैं, पहला कर्मणो अपि बोधव्यम बोधव्यम च विकर्मण।
कर्म होता है क्या? जो हम कार्य करते हैं शास्त्रों के विधि विधानों द्वारा, वो हो गया कर्म। विकर्म क्या है? बिल्कुल अपोजिट, जो शास्त्रों का अवहेलना करके जो कर्म किया जाता है, पशुवध अवहेलना करके। और अकर्म, अकर्मणश्च यानी वो कर्म जो पाप और पुण्य से परे है, यानी भगवान के लिए दिव्य कर्म। तीन तरह के कर्म हैं। कर्म पहला नंबर वन कर्म, ठीक है, दूसरा विकर्म, तीसरा अकर्म। अकर्म क्या है? वो कर्म जो वेद शास्त्रों के अनुसार है। विकर्म जो शास्त्रों के अवहेलना करते हुए है, और तीसरा अकर्म जो पाप और पुण्य से परे है, यानी भगवान की सेवा के लिए। कुछ कुछ उदाहरण देखेंगे हम लोग, फिर समझ में आएंगे। जैसे ये नारद नारद जी हैं, नारद जी का नारद जी जो हैं वो भक्ति का संदेश देते हैं, वो भक्ति आचार्य हैं, भक्ति आचार्य हैं, ठीक है। तो ये जो भी कार्य कर रहे हैं वो अकर्म है, है ना, क्योंकि ये भगवान की सेवा कर रहे हैं। जैसे ये आप इसको देख पा रहे हैं, अपने कर्म फलों की सारी कर्म फलों की सारी आसक्ति को त्याग कर सदैव संतुष्ट तथा स्वतंत्र रहकर वह सभी प्रकार के कार्यों में व्यस्त रहकर भी कोई सकाम कर्म नहीं करता। तो ये जो आप चित्र देख रहे हैं, ये सिर्फ भगवान की सेवा कर रहे हैं, तो ये अकर्म हो गया। तो ये अपने स्वयं के लिए कुछ नहीं कर रहा है, सिर्फ भगवान की सेवा के लिए कर रहा है, तो वो अकर्म हो गया। जैसे prabhupada जी, जो व्यक्ति krishna भावनामृत में पूर्णतया लीन रहता है उसे अपने आध्यात्मिक कर्मों के योगदान के कारण अवश्य ही भगवत धाम की प्राप्ति होती है, क्योंकि उसमें हवन आध्यात्मिक होता है और हवि भी आध्यात्मिक होता है। हवन क्या हुआ? यज्ञ, हवि जो उसमें मटेरियल डाले जाते हैं उसको हवि बोलते हैं। तो भगवान यहाँ पे क्या बोल रहे हैं? भगवान बोल रहे हैं कि उदाहरण के रूप में prabhupada जी बताते हैं कि आ, जो krishna भावनित भावना भावित लोग हैं वो भी इसी धरातल पर, इसी यही कल जैसे मैं उदाहरण देता है, आपके सामने ही रह करके, आपके बीच में रह करके ही सारा कार्य करते हैं। लेकिन क्या है, वो ये सारा कार्य भगवान की सेवा के लिए कहते हैं। जैसे prabhupada जी उदाहरण देते हैं कि अगर मान लीजिए एक रोगी है, ठीक है, रोगी का दूध से पेट खराब हो जाता है, तो उसे क्या दिया जाता है? इसका मतलब नहीं है कि दूध खराब हो गया तो दूध को दही के रूप में दे करके फिर उसको, मतलब वो वही कार्य कर रहा है लेकिन भगवान के लिए कर रहा है, तो krishna भावना भावित हो जाता है वो फिर भगवान की सेवा में। इनमें से कुछ विशुद्ध ब्रह्मचारी यानी श्रवण आदि क्रियाओं तथा इंद्रियों इंद्रियों को मन की नियंत्रण रूपी अग्नि के स्वाहा कर देते हैं, तो दूसरे लोग इंद्रिय विषयों की इंद्रियों को अग्नि में स्वाहा कर देते हैं। यानी वो अपना सारा कार्य जो ये चित्र के माध्यम से देख रहे हैं, देखिए कितना गा, गाना गाना भी गा रहे हैं तो भगवान का कीर्तन कर रहे हैं, ठीक है, तो सारा कार्य जो है इसमें ही आनंद ले रहे हैं ये, ठीक है। तो जैसे अब गृहस्थ जीवन भी है, वो भी एक यज्ञ है, ठीक है। इसमें इस गृहस्थ जीवन में क्या है, अनियंत्रित इंद्रिय तृप्ति नहीं होना चाहिए। तो श्रवण कीजिए, जो हम लोग गान गाना सुनते हैं या गाना गाते हैं, भगवान के लिए गाना गाइए, देखिए इसमें ही आपको आनंद आएगा। मैंने जैसे बोला था विषय विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिना, तो रसगुल्ला से आ, आपको मिठास लगता है, आपको रसमलाई अच्छा लगता है, रसमलाई जैसी खाने लगेंगे आपको रसगुल्ला की आदत छूट जाएगी। तो विषय परम दृष्टवा निवर्तते, हायर टेस्ट जैसी मिल जाएगा आपको, फिर आप स्लोली एंड स्लोली वो डेवलप कर जाएंगे, वो टेस्ट डेवलप कर जाएंगे। कठोर व्रत व्रत अंगीकार करके कुछ लोग अपनी संपत्ति का त्याग करके कुछ कठिन तपस्या द्वारा, कुछ अष्टांग योग पद्धति के अभ्यास द्वारा अथवा दिव्य ज्ञान से उन्नति करने के लिए वेदों का अध्ययन द्वारा प्रबुद्ध होते हैं। तो ये प्रक्रिया बता रहे हैं भगवान कि ज्ञान कैसे कैसे लोग लेते हैं। ज्ञान योग है ना, तो ज्ञान ज्ञान की ज्ञान की प्रक्रिया प्रक्रिया बता रहे हैं। मानव जीवन के चार आश्रमों के सदस्य यानी ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ तथा सन्यासी पुण्य योगी बनने के निमित्त है। मानव जीवन पशुओं के भांति इंद्रिय तृप्ति के लिए इंद्रिय तृप्ति के लिए नहीं बना है। अतएव मानव जीवन के चारों आश्रम इस प्रकार व्यवस्थित हैं कि मनुष्य आध्यात्मिक जीवन में पूर्णता प्राप्त कर सके। ब्रह्मचारी या शिष्यगण प्रमाणिक गुरु की देखरेख में इंद्रिय तृप्ति से दूर रह करके मन को वश में करते हैं। वे कृष्ण भावना अमृत से संबंधित शब्दों को ही सुनते हैं। श्रवण ज्ञान का मूलाधार है। अतः शुद्ध ब्रह्मचारी सदैव भगवान के यश के कीर्तन तथा श्रवण में ही लगा रहता है। तो देखिए चार चित्र है, चार चित्र के माध्यम से हम समझने की कोशिश करते हैं। ज्यादा समय नहीं लेंगे, थोड़ा जल्दी निकल हो जाएगा। तो जैसे ध्रुव महाराज हैं, सबसे पहला चित्र ध्रुव महाराज है। उन्होंने घोर तपस्या की पांच वर्ष के उम्र में ही, जब उनके माता ने बोल दिया था कि जाओ तुम भगवान कहाँ मिलेंगे, तो जंगल में चले जाओ, तो उसने जंगल में, ध्रुव महाराज ने जंगल में तपस्या की, उनसे भगवान की प्राप्ति हुई। ये दूसरे हैं हिरण्यकश्यपु, इतने बड़े इन्होंने साधना करा कि इनके पूरे शरीर में दीमक लग गया। तो ठीक है, तो कई तरीके से हम अब भगवान की भगवान को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। लेकिन फिर ये देखिए जो तीसरा है जो अपना धन दान दे रहा है, पूरा पूरा धन को अर्पित कर दे रहा है। और चौथा जी,
हरे कृष्णा प्रभु जी। अ, प्रभु जी, हिरण्यकश्यपु ने भी आराधना की थी।
अब बाद में बड़े एंड कर लेते हैं, फिर एक एक क्वेश्चन करेंगे।
जी प्रभु।
हाँ, हिरण्यकशिपु ने भी की थी, लेकिन हिरण्यकशिपु ने ब्रह्मा जी की की थी तपस्या, तो उन्होंने भी की थी। <laughs> तो आ, और चौथा जो है वो ये वेदों के द्वारा भगवान को जानने की कोशिश करते हैं। मतलब कई तरीके से भगवान को जानने की कोशिश करते हैं। भगवान अब आगे बताएंगे कि क्या तरीका सही है। अष्टांग योग, द्रव्य योग है ना, स्वाध्याय यज्ञ, हे क्रुश कुरुश्रेष्ठ, जब यज्ञ के बिना मनुष्य इस लोक में या जीवन में ही सुखपूर्वक नहीं रह सकता तो फिर अगले जन्म में कैसे रह सकता है, रख, रह सकेगा? तो तीसरे अध्याय में कल पढ़ा था ना हमने कि यज्ञ क्या, क्या ऑब्जेक्टिव है, यज्ञार्थार्थ कर्मो कर्मणो अन्यत्र लोकोयम कर्म बंधना, यानी भगवान विष्णु की आराधना करना ही यज्ञ का मुख्य उद्देश्य है। लेकिन यहाँ पे हम किसके लिए यज्ञ कर रहे हैं? कभी कभी देवताओं के लिए यज्ञ कर रहे हैं, जैसे krishna, जैसे हिरण्यकश्यपु ने कर रहा था, ठीक है। तो अगर हमारा यज्ञ का उद्देश्य भगवान है तो फिर आप कर्म बंधन से मुक्त मुक्त हो जाइएगा, नहीं तो कर्म के बंधन में रहिएगा। कल ही हमने पढ़ा यज्ञार्थार्थ कर्मनो अन्यत्र लोकोयम कर्म बंधन तदर्थम कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचर। हे परम तप, द्रव्य यज्ञ से ज्ञान यज्ञ श्रेष्ठ है। हे पार्थ, अंत तो गोतवा सारे कर्म यज्ञों का अवसान दिव्य ज्ञान है। तो यहाँ द्रव्य के यज्ञ क्या क्या मतलब है? यज्ञ जो हम द्रव्य के द्वारा देते हैं, मतलब हवन हवि कुछ जो हवन करते हैं उसको द्रव्य यज्ञ बोलते हैं। लेकिन होता क्या है, अब जैसे हम आम गृहस्थ में भी देखते होंगे, कई के कई लोगों के घर में सत्यनारायण की कथा होती है, है ना। तो आप, मैंने कई देखा भी है, अपने स्वयं के घर में भी देखा है। लेकिन ये क्या होता है, ये कथा जो होती है ये भगवान को भौतिक इच्छा की प्राप्ति के लिए होती है और दूसरा इंजॉयमेंट के लिए होती है। आप हम लोग कई लोगों को घर में बुला लेते हैं और फिर भोजन वो, वो देते हैं, उसमें भगवान को प्रसन्नता के लिए हम वो कार्य नहीं करते हैं। इसीलिए यहाँ पे कह रहे हैं द्रव्य यज्ञ से ज्ञान यज्ञ श्रेष्ठ है, यानी ज्ञान के द्वारा भगवान को जानना। द्रव्य यज्ञ में पतन होने का चांसेस रहता है अगर हमारी इच्छा भौतिक है। हाँ, अब ये ये श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है। अब भगवान यहाँ बताते हैं कि ठीक है, इतना ज्ञान तो हमने बहुत सारा ज्ञान बता दिए कि द्रव्य यज्ञ है ये, लेकिन ज्ञान अर्जित करने का सही तरीका क्या है, ये ये श्लोक हमें बताता है। तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेशन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिना तत्त्वदर्शिनः। तुम गुरु के पास पास जाकर सत्य को जानने का प्रयास करो, उनसे विनीत होकर जिज्ञासा करो, उनकी सेवा करो। स्वरूप सिद्ध व्यक्ति तुम्हें ज्ञान प्रदान कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने सत्य का दर्शन किया है। तो what is, क्या करेक्ट वे है जानने का? भगवान कहते हैं गुरु के पास जाओ। कौन गुरु? जिनका तत्व का दर्शन हो गया है। तत्व का क्या मतलब? जो भगवान के जो मिथ्याचारी नहीं, जो कल हमने देखा था, जो भगवान के भक्त हैं, जो भगवान का दर्शन जिन्होंने किया है, वो गुरु के पास जाओ और जा करके क्या करो, उनसे जिज्ञासा करो। कैसे? विनीत भाव से, चैलेंज करके नहीं, विनीत भाव से। जैसे arjun ने भगवान से कहा दूसरे ही अध्याय में, कार्पण्य दोषो उपहत स्वभाव पृच्छामि त्वाम धर्म सम्मूढ़ चेता यत शेष यात निश्चितम ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेहम शांति मानताम प्रपन्नम। तो arjun ने भी कहा, तो यही तरीका ही यही है कि गुरु के पास जाइए, विनीत भाव से उनसे प्रश्न कीजिए, प्रश्न जरूर कीजिए। यहाँ लिखे हैं, परिप्रश्न ने सेवया, प्रश्न जरूर कीजिए, विनीत भाव से कीजिए। और किस गुरु के पास जाना? मिथ्याचारी के पास नहीं, वो गुरु के पास जिन्होंने तत्व का दर्शन किया है। ये गुरु का क्वालिफिकेशन भी है और शिष्य का भी क्वालिफिकेशन छुपा हुआ है, किस तरह आपको क्या करना है, किस तरह ज्ञान लेना है, ये श्लोक में है। यदि तुम्हें तुम तुम्हें समस्त पापियों में भी सर्वाधिक पापी समझा जाए तो भी तुम दिव्य ज्ञान रूपी नाम स्थित होकर दुख सागर को पार करने में समर्थ होगे। तो इस चित्र के माध्यम से देखिए कि मान लीजिए ये जो सागर है ये भौतिक जगत है, है ना। तो अब यहाँ तुलना कर रहे हैं भगवान कि ज्ञानी लोग को क्या होता है, जो ज्ञान के द्वारा जाते हैं और जो भक्त हैं उनका है। तो ये चित्र के बस बस फोकस कीजिए चित्र पे। तो ज्ञानी क्या है, अब जैसे ये मान लीजिए ये जो सागर है ये भौतिक दुनिया, भौतिक जगत है, तो इसको पार करने का दो तरीका है। कौन कौन सा? या तो नाव में चढ़ के चले जाइए और या तो खुद ही तैर के चले जाइए। खुद तैर कर चलने का क्या मतलब है, यहाँ पे क्या सिंबॉलिक है? तो ज्ञान के द्वारा, यानी ज्ञानी जो लोग हैं, ज्ञानी जो हैं, ज्ञान का जो अर्जन कर रहे हैं, वो खुद ही तैर करके भौतिक जगत को पार करना चाह रहे हो। तो भगवान को उन्होंने साकार रूप देखा नहीं है, पार करना चाह रहे हैं। लेकिन भक्त क्या है, भगवान स्वयं नाव भेजते हैं ना भक्त को, तो भगवान आराम से कीर्तन करते हुए, भक्त जो है भगवान का कीर्तन करते हुए सागर को पार कर जाते हैं। तो यही बताने की कोशिश कर रहे हैं इस श्लोक से। जैसे प्रज्वलित अग्नि ईंधन को भस्म कर देती है, उसी तरह हे arjun, ज्ञान रूपी अग्नि भौतिक कर्मों को समस्त फलों को जला डालती है। ठीक है, तो ज्ञान द्वारा सारे पाप और पुण्य कर्म को जीत लिया, जीत जीता जा सकता है। श्रद्धावान लभन्ते ज्ञान तत्परम सत्य इंद्रिय ज्ञान लब्धा परम शांति अभिचैरणी दी गच्छति। जो श्रद्धालु दिव्य ज्ञान में समर्पित है और जिसने इंद्रियों को वश में कर लिया है, वह इस ज्ञान को प्राप्त करने का अधिकारी है और इससे प्राप्त करते ही वह तुरंत आध्यात्मिक शांति को प्राप्त होगा। तो यहाँ पे क्या बता रहे हैं, जो दूसरे अध्याय में हमने पढ़े पढ़ा था कि वो जो अपना बुद्धि से दृढ़ हो चुका है, कि भगवान को सम, भगवान का जन्म और कर्म का दिव्यता को समझ चुका है। उसका क्या भगवान ने बोला था दूसरे अध्याय में? व्यवसाय आत्मिका बुद्धि एकेह कुरु नंदना बहुशाखा हिनंताश्च, जिसके जो बुद्धि है व्यवसाय आत्मिका बुद्धि हो गई है, यानी वो दृढ़ हो गया है, भगवान की भक्ति में दृढ़ हो गया, वो जान गया है कि भगवान आत्मा और शरीर से भगवान की दिव्यता है, भगवान का जन्म भी दिव्य है, कर्म भी दिव्य है, वो जान गया है भगवान को, तो वो उनकी जो बुद्धि है वो दृढ़ हो चुकी है। योग संन्यस्त कर्म कर्मणाम ज्ञान छिन्न असंशयम आत्मवंत न कर्माणि निबध्नन्ति जन धनंजय। जो व्यक्ति अपने कर्म फलों का परित्याग करते हुए भक्ति करता है और जिसके संशय दिव्य ज्ञान द्वारा विनिष्ट हो चुके होते हैं, वही वास्तव में आत्मपरायण है। हे धनंजय, वह कर्मों के बंधन से नहीं बंधता। जो मनुष्य, तात्पर्य, जो मनुष्य भगवत गीता की शिक्षाओं को उसी के रूप में पालन करता है जिस रूप में भगवान श्री कृष्ण ने दी थी, तो वह दिव्य ज्ञान की कृपा को समस्त संशयों से मुक्त हो जाता है। पूर्ण, पूर्णतः कृष्ण भावना भावित होने के कारण उसे श्री भगवान के अंश के रूप में अपने स्वरूप को जान, ज्ञान, जान पहले ही हो जाता है, ज्ञान पहले ही हो जाता है, अतएव निसंदेह वह कर्म बंधन से मुक्त होता है। तो हमें पढ़ना ही नहीं है, हमें गीता के ज्ञान को अपने जीवन में उतारना भी है। अतएव तुम्हारे हृदय में अज्ञान के कारण, ये बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है, इस श्लोक के से हम कल का अध्याय शुरू करेंगे। अतएव तुम्हारे हृदय में अज्ञान के कारण जो संशय उठे हैं उन्हें ज्ञान रूपी शस्त्र से काट डालो। हे भरत, तुम योग के समान्वित होकर खड़े हो और युद्ध करो। <laughs> तो अब कह रहे हैं कि जो तुम जो इतने चिंतित हुए बैठे हो, जो आपने पांच कारण दिया है, वो अब ज्ञान रूपी शस्त्र से काट डालो, उठो और युद्ध करो। अब यहाँ पे फिर अर्जुन कंफ्यूज हो गए हैं, ठीक है। तो ये क्यों कंफ्यूज हुए हैं वो अगला, वो थोड़ा सा ये रखिए, वो कल पढ़ेंगे। यहाँ पर फिर कंफ्यूज हो गए अर्जुन। prabhupada जी क्या लिखते हैं इस पूरे अध्याय में? इस अध्याय में जिस योग पद्धति का उपदेश हुआ है वह सनातन योग कहलाता है। सनातन का क्या अर्थ है? जिसका ना आदि है ना अंत। इस योग में दो तरह के यज्ञ कर्म किए जाते हैं, एक तो द्रव्य का यज्ञ और दूसरा आत्मज्ञान यज्ञ, जो विशुद्ध आध्यात्मिक कर्म है। यदि आत्म साक्षात्कार के लिए द्रव्य यज्ञ नहीं किया जाता तो ऐसा यज्ञ भौतिक बन जाता है। तो द्रव्य यज्ञ कौन सा हुआ? जैसे मैंने बताया कि कई लोग अपने सत्यनारायण की कथा करते हैं, तो वो अगर भौतिक इच्छा से किया गया तो वो व्यर्थ है ऐसा यज्ञ।
किंतु जब कोई आध्यात्मिक उद्देश्य या भक्ति से ऐसा यज्ञ करता है तो वो पुण्य यज्ञ होता है। आध्यात्मिक क्रियाएं भी दो प्रकार की होती हैं, आत्मबोध जो अपने स्वरूप को समझना है तथा श्री भगवान विषयक सत्य। जो श्री भगवत के मार्ग, श्री भगवत गीता के मार्ग का पालन करता है वह ज्ञान की इन दोनों श्रेणियों को समझ सकता है। उसके लिए भगवान के अंश स्वरूप आत्मज्ञान को प्राप्त करने में कोई कठिनाई नहीं होती है। ऐसा ज्ञान लाभप्रद है क्योंकि ऐसा व्यक्ति भगवान के दिव्य कार्यकलापों को समझ सकता है। इस अध्याय के प्रारंभ में स्वयं भगवान ने अपने दिव्य कार्य कार्यकलापों का वर्णन किया। जो व्यक्ति गीता के उपदेशों को नहीं समझता वह श्रद्धाविहीन है। कितने कठोर शब्दों का प्रयोग प्रयोग कर रहे हैं prabhupada जी। और जो भगवान द्वारा उपदेश देने पर भी भगवान के सच्चिदानंद स्वरूप को नहीं समझ पाता तो यह समझना चाहिए कि वह निकट निपट मूर्ख है। krishna भावनामृत के सिद्धांतों को स्वीकार करके अज्ञान को क्रमशः दूर किया जा सकता है। इसके साथ ही ये अध्याय समाप्त होता है। आज थोड़ा देर हो गया। हरे krishna
हरे krishna प्रभु जी।
जी, आज थोड़ा लेट हो गए। थोड़ा लेट
जी प्रभु जी, अब क्वेश्चन आंसर्स ले लेते हैं।
जी। कल के एक क्वेश्चन का जवाब देता हूँ। कल एक प्रभु जी ने प्रश्न किया था ना कि 108 माला क्यों होता है। अभिषेक सिंह प्रभु थे कि क्या थे, वो आज आए हैं क्या? किसी ने कल किया था प्रश्न, वो हैंड रेस कर सकते हैं
हरे krishna प्रभु जी।
जी।
अमरजीत कौर पांडे प्रभु जी का हैंड रेज है तो उनका प्रश्न ले लेते हैं।
हाँ अमरजीत, हाँ हाँ, हरे krishna प्रभु जी। जी जी, आपने ही पूछा था ना जी। अ, प्रभु जी थोड़ा सा मैं अध्ययन किया उसमें।
हरे krishna अमरजीत प्रभु जी, अनम्यूट कीजिए। जी प्रभु जी।
हाँ जी, अ, थोड़ा सा अध्ययन किया था उसमें, तो दो मुख्य चीज बता देता हूँ आपको। तो 108 माला अ, क्यों कहते हैं, क्योंकि जो वेदों में वर्णित है वो ऐसा है कि आ, हम एक मिनट में पंद्रह बार ब्रीदिंग करते हैं, है ना। तो इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो एक घंटे में करीबन 900 होता है, ठीक है। तो 12 घंटे में कितने हो गए, 10,800। 10,800 बार हम 12 घंटे में ब्रीथ करते हैं और 24 घंटे में इसका दो गुना मल्टीप्लाई कीजिए। तो वेदों में ऐसा वर्णन है कि 12 घंटे हम अपना नित्य कर्म करें, ठीक है, और 12 घंटे हम भगवान का नाम लें। वो 12 घंटे में कितनी बार आप सांस लेंगे? 10,800 बार सांस लेंगे, ठीक है। तो 10,800 बार सांस लेंगे तो इसको अगर आप 100 से भाग करते हैं तो 100 माला, तो क्योंकि ये जो 10,800 बार सांस लेते हैं तो उसको 100 माला 100 से वो जो 108 है दैट इज मोस्ट, वो सबसे ज्यादा डिवाइड, डिवाइड किया जा सकता है। इसलिए कहा जाता है कि 100 माला आप करते हैं, यानी 12 घंटे अगर आप भगवान की नाम जप करते हैं तो पूर्ण रूपेण आप भगवान को याद कर रहे हैं। ठीक है, पहला, ठीक है, पहला ये है। दूसरा, जो एक प्लस आठ है, नौ का जो अंक है वो वेद में, वेदों में और आ, वेदों में इसका बहुत ही शुभ माना जाता है। तो कभी भी आप देखिएगा कि आ, वे कितने वेद की, वेदों की रचना हुई है, तो 18 वेदों की रचना वेद व्यास ने कितना किया, तो 18 वेदों की रचना करा, करा है। फिर आ, हमारे भगवत गीता के अध्याय कितने हैं, तो 18 हैं, ठीक है। और भागवतम के श्लोक कितने हैं, तो 18,000 है। तो इस तरह करके एक कोरिलेशन बनता है, ठीक है। तो ये दो मुख्य कारण हैं जिसके कारण ये जो माला हम 108 करते हैं। वैसे तो भगवान बोलते हैं कि भगवत, भगवा भक्तों की क्या एलिजिबिलिटी कितना है, कितनी बार नाम लेना चाहिए, भग, भगवान कितनी क्या बोलते हैं, 10वें अध्याय में बताएंगे। सततम कीर्तयंतो माम, ठीक है, यतयंतश्च दृढ़ दृढ़ व्रता, यानी सततम कीर्तन कीजिए, सततम हर समय भगवान का कीर्तन कीजिए। लेकिन हम prabhupada जी ने हमारे जीवन को और सरल कर दिया, वो बोलते हैं सततम तो कर नहीं पाएंगे, 16 ही माला कर लीजिए, है ना। तो प्रभु जी ये जो दो चीज है ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
Hare Krishna Prabhu ji.
ठीक, और प्रश्न है,
I think Amarjeet Amarjeet Prabhu ji का एक और प्रश्न है, उन्होंने फिर से हैंड रेज किया है।
ठीक, बोलिए बोलिए। ऐसे प्रश्न करते रहिए प्रभु जी, दोनों का स्वाध्याय बढ़ता है, मेरा भी ज्ञान बढ़ेगा, आप भी ज्ञान।
Hare Krishna अमरजीत प्रभु जी।
मेरा क्वेश्चन था प्रभु जी कि मैं इस मतलब थोड़ा मतलब मैं भी कुछ अध्ययन किया था कि तो था कि सत्ताईस जो कि है
आपकी आवाज नहीं क्लियर आ रही है, दोबारा बताइए।
सत्ताईस नक्षत्र होती है। आवाज आ रही है?
हाँ हाँ आ रही, बीच बीच में चली जा रही, बोलिए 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 प्रभु जी।
सत्ताईस नक्षत्र होती है और हमारी बारह
जी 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 हाँ
और चार पहर होता है, इसी कारण से इसको डिवाइड भी किया जाता है तो
जी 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 जी
वन जीरो एट होता है। और और बारह राशियां होती है और नौ ग्रह होती है।
जी जी जी
इसी कारण इस कारण से भी वेद में इसका वर्णन किया गया है कि ये एक सौ आठ होती है, इसके लिए शुद्ध माना गया है इस सब।
जी जी जी। वैसे नौ कारण दिखाए हैं अमरजीत प्रभु जी, आपने सही, ये भी कारण आपने अच्छा बोला कि आकाश गंगा है उसमें 27 नक्षत्र होते हैं।
जी प्रभु जी, हरि बोल।
27 नक्षत्र के चार डायरेक्शन होते हैं, तो 27 को 4 से गुना कीजिएगा तो 108 आता है। तो हम अगर 108 माला करते हैं तो सभी पूरे आकाश गंगा हम कवर करते हैं। तो ये भी आपने अच्छा पॉइंट उठाया। वैसे 9 पॉइंट होते हैं, 8 से 9 पॉइंट हैं, बट कुछ विशेष ध्यान रखिए। और जो मुख्यतः जो है वो ये है कि नौ जो श-, नौ जो, अ, हम्म, नंबर है, 9 as a numerical is considered to be very very auspicious, बहुत ज्यादा ऑस्पिशियस माना जाता है अपने वेदों में। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। इस तरह अध्य-, अध्ययन करते रहिए और हमारा भी ज्ञान वर्धन करते रहिए, और इस तरह का प्रश्न भी करते रहिए, हमारा भी ज्ञान वर्धन होता है।
प्रभु जी संदीप शर्मा प्रभु जी का क्वेश्चन है, प्रभु जी भगवत गीता का नाम भगवत गीता ही क्यों रखा गया?
भगवत गीता तो पहला दिन ही बताए थे, थोड़ा सा ध्यान से रखिए। अ, भगवत गीता क्या नहीं, भगवान का गीत। तो भगवान ने बोला है ना, भगवान ने गीत गाया है <laughs> तो भगवान ने, इसलिए भगवत गीता भगवान की वाणी है, कोई साधारण चीज नहीं है प्रभु जी, ये भगवान की वाणी हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, भगवान ने ये स्वयं ये वाणी बोला, इसलिए भगवान की गीत भगवत गीता, भगवान की वाणी, भगवान की गीत। जी
प्रभु जी नि, नीतीश कुमार प्रभु जी का प्रश्न है, विवस्वान का क्या अर्थ है?
विवस्वान तो, अ, प्रभु जी सूर्य, अ, जो है, सूर्य के राजा का नाम है विस-, विवस्वान।
प्रभु जी अमरजीत प्रभु जी के कुछ क्वेश्चंस आए।
बोलिए बोलिए।
मेरा एक प्रश्न है कि माला जप के समय मेरू क्रॉस करना चाहिए। दूसरा प्रश्न है, माला जप के समय उच्च स्वर में या हिमांशु जप करना चाहिए। तीसरा है, माला जप स्थायी रूप से एक स्थान पे या वर्क टाइम मानसिक रूप में, और एक माला जप करने में कितना समय लगता है, सही समय क्या है? चौथा प्रश्न है, ओम का अर्थ क्या है, इस पर प्रकाश डालें। और पांचवा और आखिरी प्रश्न है, शिखा चोटी रखना चाहिए और उसका क्या महत्व है?
हाँ, कुछ कुछ प्रश्नों का उत्तर आपको देता जाता हूँ। देखिए माला का, अ, सिंपल चीज बताइए, सिंपल चीज बताता हूँ। अ, माला आप, अ, जितने जोर से बोलिएगा, एक तो आपका पांचों इंद्रियां, आपकी जितनी इंद्रियां हैं, ठीक है, क्योंकि मन तो आगे भगव-, arjun बताएंगे च-, छठे अध्याय में, चंचल ही मन कृष्णा प्रमाति बल दृढ़म, यानी मन तो इतना चंचल है कि पूरे दिन में कितना क्या कार्य किए हैं, किससे क्या उधार लिए हैं, किसका क्या किए हैं, सब आते घूमते रहेगा। ठीक है, आप जितने जोर से बोलेंगे उतना अपना आपकी सारी इंद्रिय जो है उसमें लगा रहेगा। आप बोलेंगे आपका, अ, जो जीवा है वो बोलेगा, आपका कान है वो सुनेगा, ठीक है। और आप और उसके साथ साथ आपके आसपास के जितने जीव हैं उनका भी उद्धार होगा, ठीक है। तो इसलिए माला हमेशा आप जब भी भगवान का नाम लीजिए जोर से लीजिए, जो इतना भी जोर से नहीं बट इतना लीजिए कि आपके जो कान हैं वो सुन सकें, आप उस पर पूरे मग्न हो, मन को जाने दीजिए जहां जा रहा है। मन को आप रोकना आपके लिए हमारे बस का नहीं है, क्योंकि हम बदजीव हैं, हमारे बस का नहीं मन को कंट्रोल करना। तो ये पहला प्रश्न का आपका उत्तर हुआ।